Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है और मैं हूं कृष्णा यादव। फ्रेंड्स, आधुनिक इतिहास में जब हम प्लासी के युद्ध की बात करते हैं, जो आज का हमारा टॉपिक है, तो हमें ये जानना होगा कि यह युद्ध जो है भारत के इतिहास में क्या स्थान रखता है। जैसा कि हम जब मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ते हैं तो पूरी कहानी हम किस चीज़ की पढ़ते हैं, वहां पे हम ये पढ़ते हैं कि किस प्रकार से ब्रिटेन, जो एक यूरोप का देश था, उसने हमारे देश पे शासन कायम कर लिया और बहुत वर्षों तक हम गुलामी की जंजीरों में जकड़े रहे। बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें उस गुलामी से आज़ादी प्राप्त हुई। तो यह गुलामी जो है किस प्रकार भारत पे आ गई, तो इसका जो घटनाक्रम है वो यूरोपीय कंपनियों के आगमन से हमने स्टार्ट किया था और कई लेक्चर्स के द्वारा हमने जो है उसको एक एक क्रम से समझा कि किस प्रकार से पुर्तगाली, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी सभी कंपनियां भारत में एक एक करके आई और व्यापार करने लगी। अब आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध जो है इतिहास में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि यही वो समय था जिसके बाद जो है British East India company Bharat की राजनीति में हावी हो गई और उसने बंगाल जैसे एक महत्वपूर्ण स्थान पे, महत्वपूर्ण प्रदेश पे कब्जा कर लिया, जिससे कि वहां से उसकी पहुंच दिल्ली तक भी हो गई और धीरे-धीरे करके उन्होंने भारत के पूरे सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों पे अपना वर्चस्व राजनीतिक, व्यापारिक और आर्थिक रूप से कायम कर लिया। तो चलिए आज की इस क्लास में हम देखते हैं प्लासी की कहानी, किस प्रकार से प्लासी का युद्ध जो है वो घटित होता है। तो प्लासी को समझने के लिए अगर आप इसको विधिवत समझना चाहते हैं तो हमको पहले बंगाल को समझना होगा। बंगाल जो क्षेत्र है, वर्तमान में जब हम इंडिया के मैप पे देखते हैं तो हम वहां पे एक पश्चिम बंगाल नाम से एक प्रदेश भारत में देखते हैं, पश्चिम बंगाल। तो वो एक बंगाल का हिस्सा ही है। जिस समय की हम बात कर रहे हैं सत्रह सौ सत्तावन के आसपास की बात की जा रही है। ये युद्ध जो है वो सत्रह सौ सत्तावन में घटित हुआ था। तो अगर हम सत्रह सौ सत्तावन के आसपास की बात करें तो तत्काल बंगाल जो है वो एक बहुत बड़ा क्षेत्र था, जिसमें वर्तमान का पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, उड़ीसा और जो बांग्लादेश है वो सब पूरा क्षेत्र मिला करके एक प्रांत था जिसको बंगाल कहा जाता था। फिर धीरे-धीरे उसके टुकड़े होते चले गए। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश अलग देश बना और पश्चिम बंगाल जो है एक अलग प्रदेश हमारे प्रदेश में है, हमारे देश के अंतर्गत आता है, और बिहार और उसी से निकला हुआ झारखंड और एक उड़ीसा प्रदेश, ये सब उसी के टुकड़े होते चले गए और धीरे-धीरे बंगाल कई भागों में विभक्त हो गया। तो हम जिस समय की बात कर रहे हैं उसमें बंगाल जो भारत में है वो एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता था। हम देखते हैं कि इधर से जो है गंगा नदी आती है और इधर से चाइना से एक ब्रह्मपुत्र नदी आती है। यह है गंगा और इधर से आ रही है ब्रह्मपुत्र। और बंगाल क्षेत्र में आकर के ये दोनों नदियाँ मिल जाती थी आपस में। आज भी आप देखते हैं बंगाल क्षेत्र में आकर के ये दोनों नदियाँ आपस में मिल जाती थी। इनकी ट्रिब्यूटरी है, बहुत सारी सहायक नदियाँ इसमें आके मिलती हैं। और ये जो मैदान है, ये दोनों नदियों का जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो सम्मिलित मैदान था, उसी मैदानी क्षेत्र में ये बंगाल राज्य पल्लवित हो रहा था। और यह एक बहुत ही समृद्धशाली, न केवल कृषि के क्षेत्र में बल्कि उद्योग के क्षेत्र में भी बहुत डेवलप करता हुआ एक प्रदेश था। जो दिल्ली में जो सत्ता बैठी हुई थी, दिल्ली में जो मुगल सत्ता बैठी हुई थी, उसको एक भरपूर राजस्व प्रदान करने में समर्थ प्रदेश था बंगाल। तो कोई भी मुगल शासक इस बंगाल प्रदेश को अपने हाथ से, अपने नियंत्रण से बाहर नहीं जाने देना चाहता था। तो इसी क्रम में हम देखते हैं कि 1707 तक औरंगज़ेब का शासन रहा और वो उसने पूरे भारत पे एक मज़बूत नियंत्रण स्थापित कर रखा था। 1707 एक ऐसी डेट है जिसने जो है मुगल सत्ता को कमज़ोर बना दिया। 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई और उसी के बाद से जो मुगल सत्ता थी, केंद्रीय सत्ता, वो धीरे धीरे बिखरती चली गई और भारत में जितने भी क्षेत्रों पर उनका नियंत्रण था, वहाँ के जो विद्रोही लोग थे, उन्होंने धीरे धीरे अपने क्षेत्रों पे स्वायत्तता हासिल कर ली और अपने अपने प्रदेशों को उन्होंने मुगल सत्ता से स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिया। तो हम बात बंगाल की अगर करें तो वर्तमान में जो हम बंगाल देख रहे हैं, उसी के आसपास का पूरा क्षेत्र ये बंगाल था, जिसमें प्रमुख रूप से अगर हम बात करें महत्वपूर्ण रूप से, तो उसमें बंगाल था, बिहार और उड़ीसा। ये जो महत्वपूर्ण प्रदेश थे, महत्वपूर्ण क्षेत्र थे, इन्हीं को संयुक्त रूप से बंगाल की संज्ञा दी जाएगी। तो ये बंगाल बहुत ही समृद्धशाली क्षेत्र था। तो सभी राजाओं की और सभी जो कंपनियाँ वर्तमान समय तक भारत में आ चुकी हैं, हम देख रहे हैं कि इस समय तक भारत में डच भी हैं, फ्रांसीसी भी हैं, अंग्रेज़ भी हैं और ये सब जमे हुए हैं। अपने अपने व्यापार के लिए आपस में कहीं छुटपुट लड़ाइयाँ भी कर रहे हैं। अभी तक कोई भी कंपनी जो है सीधे मुगल सत्ता से नहीं भिड़ी है, ना ही उनसे उनका कोई विशेष टकराव है। छुटपुट झड़प को छोड़ दिया जाए तो कोई बहुत बड़ी लड़ाई नहीं हुई है, सिर्फ़ कंपनियाँ आपस में लड़ रही हैं। तो अगर हम 1700 के आसपास से शुरू करें, इस स्टोरी को समझने के लिए प्लासी युद्ध को हमें 1707 से स्टार्ट करना होगा।
1707 में घटना क्या होती है? औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है। औरंगज़ेब, इसकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। तो इसके बाद क्या हुआ? क्षेत्रीय जो शक्तियाँ हैं, क्षेत्रीय स्वायत्तता ने जन्म लिया। कहने का मतलब यह है कि जो बंगाल के क्षेत्र में जो वहाँ का एक दीवान था, बंगाल के क्षेत्र में औरंगज़ेब के समय से ही एक दीवान था, जिसका नाम था मुर्शीद कुली खां। मुर्शीद कुली खां। सबसे पहले हम इसी के विषय में जानेंगे। औरंगज़ेब के समय से ही मुर्शीद कुली खां जो है बंगाल में नियुक्त था और अपना कार्य कर रहा था। औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद में मुर्शीद कुली खां ने धीरे धीरे क्या किया कि इसने बंगाल को धीरे धीरे मुगल सत्ता से अलग करना शुरू किया। जब उसने देखा कि मुगल सत्ता में कोई आगे आने वाला राजा उतना शक्तिशाली नहीं है, उसका नियंत्रण उतना अच्छा नहीं है, तो इसने धीरे धीरे मुगल सत्ता से अपने आप को अलग करना प्रारंभ कर दिया और अपने निर्णय अपने क्षेत्र में स्वयं लागू करने लगा, स्वयं निर्णय लेने भी लगा। लेकिन इसने टैक्स देना बराबर जारी रखा, यानी कि प्रारंभ में मुर्शीद कुली खां ने टैक्स देना जारी रखा ताकि जो है मुगल सत्ता से सीधे हमारा कोई बैर न होने पाए और यदि कभी कोई बाहरी सत्ता से कोई आक्रमण या कोई भी खतरा आता है तो मुगल हमारे पक्ष में खड़े होंगे। और इसी तरह बंगाल जो है एक प्रकार से मुगलों से जुड़ा भी रहा और वो धीरे धीरे स्वतंत्रता की तरफ़ बढ़ने लगा, यानी स्वायत्त भी होने लगा। तो मुर्शीद कुली खां को कहा जाता है कि स्वतंत्र बंगाल की स्थापना मुर्शीद कुली खां ने ही की थी। तो इसे कह सकते हैं संस्थापक। ये संस्थापक है किसका? स्वतंत्र बंगाल का। स्वतंत्र बंगाल से तात्पर्य यहाँ पर है मुगल से स्वतंत्र, यानी मुगल जो केंद्र में बैठे हुए थे उनका नियंत्रण पूर्ण रूप से अब बंगाल पे नहीं था। तो इस प्रकार से वह एक निर्णय के रूप में, प्रशासन के रूप में और राजस्व के मामले में अब सीधे सीधे मुर्शीद कुली खां के नियंत्रण में आ गया था बंगाल 1707 के बाद। अब इसी समय हम देख रहे हैं कि अंग्रेज़ भी अपना वर्चस्व बंगाल में बना रहे हैं। हमको दोनों चीजों को साथ में समझ के चलना होगा। एक तरफ़ हम देख रहे हैं कि जब औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई तो मुर्शीद कुली खां जो पहले से ही वहाँ एक कर्मचारी नियुक्त था, उसने जो है एक स्वतंत्र बंगाल की स्थापना की तरफ़ अपने कदम बढ़ा दिए हैं। और इसी के साथ साथ कंपनी जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो भी बंगाल में अपना वर्चस्व बढ़ाती जा रही है। कैसे?
कंपनी की बंगाल में एंट्री हुई थी सोलह में, कि सोलह में वहाँ का जो सूबेदार है बंगाल का, उससे अनुमति प्राप्त करके इन्होंने हुगली में अपना व्यापार जो है प्रारंभ किया था। और उसके बाद सोलह में, सोलह में इन्होंने हुगली में अपना व्यापार प्रारंभ किया। उसके बाद इन्होंने कासिम बाजार, हुगली, पटना, इन सब क्षेत्रों में अपनी फैक्ट्रियाँ स्थापित की थी। वो आप अंग्रेज़ों का आगमन वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। इसके बाद क्या होता है, सोलह में इनको वहाँ के नवाब से, वहाँ का जो सूबेदार है उससे इनको तीन गाँव प्राप्त हुए थे। वो कौन था सूबेदार? अजीमुस्सान। अजीमुस्सान जो है उससे इनको तीन गाँव मिले थे। ये भी आपको याद होगा। तीन गाँव कौन कौन से? एक गाँव था कालीकाटा, काली घाट भी कहते हैं इसको, और कालीकात। एक कालीकात नाम का गाँव था, एक गोविंदपुर था और एक था सूतानाती। तो इस प्रकार से इनको तीन गाँव प्राप्त होते हैं अजीमुस्सान से। और ये तीन गाँव इनको सोलह में मिले, जहाँ पर कालीकाता में इन्होंने एक शहर की स्थापना की थी 1700 में, जिसको आगे चल करके उन्होंने कलकत्ता के रूप में डेवलप किया। कलकत्ता जो शहर है वो वहीं पे इन्होंने बसाया था अंग्रेज़ों ने। और ये भी हमने देखा था कि वहाँ पर ये एक अपना किला भी बना रहे हैं। एक किला इन्होंने डेवलप किया था जिसका इन्होंने नाम रखा था फोर्ट विलियम। क्या नाम रखा था? Fort William. तो इस प्रकार हम ये देख रहे हैं कि 1700 तक आते आते इन्होंने बंगाल में अपना अच्छा खासा पैर जमा लिया है। वहाँ पे एक कलकत्ता नाम के शहर की स्थापना की, एक किला भी वहाँ पे इन्होंने आगे डेवलप किया और हुगली, कासिम बाजार, पटना, इन सब जगहों पे इन्होंने व्यापार भी प्रारंभ कर दिया है। तो ये अंग्रेज़ों की स्थिति थी और ये है मुर्शिद कुली खां की स्थिति जो बंगाल को धीरे धीरे मुगल सत्ता से अलग करता जा रहा था। अब क्या होता है, 1717 में इस ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए एक बहुत अच्छा अवसर आया, जिसके पीछे हम पढ़ भी चुके हैं जिसके विषय में, कि मुगल शासन में एक जो है बादशाह हुए, बादशाह फर्रुखसियर, मुगल सत्ता में। अब बंगाल से मतलब नहीं है उसका, वो वहाँ पे केंद्र में है कौन? फर्रुखसियर।
बादशाह फर्रुखसियर जो है केंद्रीय सत्ता में आते हैं, मुगल शासक बनते हैं और उन्होंने जो है अंग्रेज़ों को एक शाही फरमान जारी कर दिया। वो कुछ अस्वस्थ थे और उनका इलाज किया अंग्रेज़ों के एक डॉक्टर ने, तो उससे वो प्रसन्न होकर के उन्होंने एक अंग्रेज़ों को बहुत अच्छा फरमान दे दिया, एक छूट प्रदान कर दी। बादशाह फर्रुखसियर के द्वारा जो फरमान अंग्रेज़ों को दिया गया, उसको जो है अंग्रेज़ों ने कहा कि यह Magna Carta of the company है, कंपनी का महाअधिकार पत्र है, मैग्ना कार्टा है। क्यों? क्योंकि उसमें इनको जो है कई अधिकार मिल गए थे, कई बहुत महत्वपूर्ण अधिकार मिल गए थे। एक तो इनको बंगाल के क्षेत्र में, जो बंगाल है वहाँ पे तीन हज़ार रुपए पे वार्षिक पे कर मुक्त व्यापार, कर मुक्त व्यापार का अनुमति मिल गई थी इनको। तीन हज़ार रुपए बादशाह फर्रुखसियर ने कहा कि यदि आप तीन हज़ार रुपए वार्षिक हमको देते हैं कर के रूप में, तो आप बंगाल के क्षेत्र में पूरा कर मुक्त व्यापार कर सकते हैं, आपको अन्य कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और इसी तरह उन्होंने इसमें और एक चीज कही कि दस हजार रुपए अगर आप देते हैं तो सूरत में भी यही कंडीशन लागू हो जाएगी, कर मुक्त व्यापार आप कर सकेंगे। इसके अलावा जो है मुंबई की टकसाल के सिक्के जो थे इनके, जो अंग्रेज लोग मुंबई में एक टकसाल लगाए थे, मुंबई टकसाल, सिक्के बनाने की वहाँ फैक्ट्री थी, तो उसके सिक्के भी इन्होंने जो है मान्य कर दिए, वैध कर दिए। उन्होंने कहा सिक्के भी जो है मुगल शासन में आपके मान्यता उनको मिल जाएगी, मान्य हो गए। तो इस प्रकार से ये बहुत बड़ा एक आदेश था जिसको मैग्ना कार्टा की संख्या जो है इन्होंने दी थी। कंपनी को बहुत बड़ा अधिकार मिल गया था बंगाल के क्षेत्र में। तो कंपनी भी अपना व्यापार बहुत तेजी के साथ में बंगाल की तरफ ज्यादा फोकस कर रहे थे, क्योंकि अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा इनको बंगाल में लाभ ज्यादा मिल रहा था, वजह थी इनको टैक्स नहीं देना पड़ रहा था। तो ये कंपनी की स्थिति मजबूत हो रही है। इधर मुर्शिद कुली खां क्या कर रहा है? मुर्शिद कुली खां धीरे धीरे बंगाल को स्वतंत्रता की तरफ ले जा रहा था और इसने जो है उड़ीसा को इसमें मिला लिया। पहले उड़ीसा इसमें नहीं था, 1719 में उड़ीसा को भी जो है मुर्शिद कुली खां ने बंगाल में शामिल कर लिया। बंगाल और उड़ीसा 1719 में इसमें शामिल कर लिया। तो एक काम इसने ये किया। दूसरा काम इसने किया कि जो बंगाल की कैपिटल थी, बंगाल की राजधानी थी, वो उस समय थी ढाका में। यहाँ है ढाका, आप ढाका देखते हैं, बांग्लादेश की राजधानी आज भी है ढाका, जो बांग्लादेश की राजधानी है, तो वो उस समय बंगाल की राजधानी हुआ करती थी। तो उस ढाका से इसने जो है राजधानी ट्रांसफर की मुर्शिदाबाद। मुर्शिदाबाद जो इसी के नाम से शहर है, तो इसने राजधानी क्या बनाया, मुर्शिदाबाद। ये जो है मुर्शिद कुली खां के काम है।
मुर्शिदाबाद को इसने राजधानी बनाया, जिसको मकसूदाबाद कहा जाता था पहले। उसका नाम जो है मुर्शिद कुली खान ने ही मुर्शिदाबाद कर दिया और ढाका से कैपिटल उठा करके मुर्शिदाबाद ले आया। इसने कुछ राजस्व जो वसूलने की व्यवस्था थी, राजाओं का जो इनकम का स्रोत था वो राजस्व ही था, कर। तो उसको जो वसूलने की व्यवस्था थी उसमें इसने एक नई पद्धति चालू की, उसका नाम रखा गया इजारा, इजारादारी व्यवस्था। इजारा इजारा व्यवस्था क्या होती थी, इसमें जो राजस्व वसूलने का काम है वो ठेके पे दे दिया जाता था। मतलब जिस कैंडिडेट को मान लिया दस गांव दे दिए गए कि दस गांव का आपको इतना टैक्स वसूल के देना है, तो ठेके पे दे दिया गया और उसी में उसका कमीशन और मुनाफा निकल आया करता था जो व्यक्ति ठेका लेता था। तो ठेके पे राजस्व वसूलने की व्यवस्था को इजारा कहा गया, इजारेदारी व्यवस्था। तो ये मुर्शिद कुली खान ने बंगाल में इजारेदारी व्यवस्था भी प्रारंभ की थी। और भी इसने कई टैक्स और प्रशासन में सुधार इसने लागू किए थे, जैसे कि इसने खालसा भूमि में बढ़ोतरी की थी। जो किसी राज्य की भूमि होती है, जमीनें होती हैं, उसमें कई प्रकार की जमीनें होती थी। जैसे कि कुछ जमीनें होती थी वक्फ, तो उनको वक्फ की जो जमीनें होती हैं मतलब किसी संस्था को दान में दे दी गई हैं, तो उससे कोई राजस्व तो मिलना नहीं होता था उस प्रकार की जमीनें। या जागीर, तो जागीर जो जमीन होती थी तो वो कुछ व्यक्तियों को जमीन दे दी जाती थी और उसके राजस्व से उसका वेतन निकाला जाता था। जैसे कि मुझे अगर एक गांव की जागीर दे दी गई है तो इसका मतलब यह है कि इस गांव से जो भी राजस्व टैक्स मिलेगा वही मेरा वेतन होगा, तो यानी वो राजा के अकाउंट में नहीं जाएगा, वो मेरा सैलरी है। तो उससे राजा को कोई लाभ नहीं होता था। तो जो खालसा भूमि होती थी उससे राजा को सीधा फायदा होता था। तो जिसे इक्ता भूमि, इक्ता भूमि जो होती थी, तो इक्ता भूमि जो है उससे टैक्स जो प्राप्त होता था वो राजा को मिलता था, शासक को मिलता था। और जो जागीर वाली भूमि होती थी उससे जो टैक्स मिलता था वो कर्मचारी के वेतन के लिए होता था। तो इस प्रकार से इसने खालसा भूमि में बढ़ोतरी की थी, अपने यहाँ जमीनों की जो है क्षेत्रफल में बढ़ोतरी की थी और मुर्शिदाबाद को कैपिटल बनाया और इजारा व्यवस्था भी इसने लागू की थी मुर्शिद कुली खां। तो ये जो है संस्थापक माना जाता है स्वतंत्र बंगाल का। इतना हमने इधर समझा, कंपनी को भी हमने समझ लिया। अब क्या होता है, 1727 में मृत्यु हो जाती है। किसकी?
मुर्शिद कुली खां की। मुर्शिद कुली खां की 1727 में मृत्यु हो जाती है और अगला इसके पहले जो है यहाँ पे मुर्शिद कुली खां ने अपने आप को नवाब घोषित कर लिया था। जब 1719 में इसने उड़ीसा जीत लिया था, उड़ीसा को बंगाल में शामिल करा लिया था, तब जो है इसने अपने आप को बंगाल का नवाब घोषित कर दिया था कि अब जो है बंगाल स्वतंत्र है और हम यहाँ के नवाब हैं। तो अब यहाँ से नवाब की परंपरा शुरू हो गई थी। तो अगला नवाब जो आता है 1727 में, अब जो है यहाँ पे कोई उतना योग्य नवाब नहीं आया। एक आया सुजाउद्दीन। सुजाउद्दीन नवाब जो है 1727 में आया और सत्रह तक ये रहा। इसके कार्यकाल में कोई बहुत अच्छा प्रशासनिक या आर्थिक कोई बहुत ऐसा काम नहीं हुआ जिसकी चर्चा की जाए। एक काम जो है इसके कार्यकाल में हुआ था, वो इसका किया हुआ नहीं था, लेकिन इसके कार्यकाल में एक काम हुआ था कि जो बिहार है वो भी जो है 1733 में बंगाल में शामिल कर दिया था मोहम्मद शाह। अब यहाँ पे जो शासक हैं वो आ गए हैं मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह, जिनको मोहम्मद शाह रंगीला कहा जाता है, मोहम्मद शाह रंगीला। तो मोहम्मद शाह रंगीला जो है केंद्रीय सत्ता में थे, उन्होंने जो है बिहार को भी बंगाल में शामिल कर दिया था। उसमें बंगाल का नवाब था सुजाउद्दीन। तो सुजाउद्दीन के बस विषय में आपको इतना मालूम होना चाहिए कि इसके कार्यकाल के समय में मोहम्मद शाह रंगीला ने बिहार को भी बंगाल में सम्मिलित कर दिया था। और बिहार का उस समय एक जो दीवान था वहां का, वो था अली वर्दी खां। अली वर्दी खां। अब हमें अली वर्दी खां के विषय में जानना है। अब ये बंगाल से व्यक्ति जुड़ गया अली वर्दी खां, ये बिहार का कर्मचारी था और चूंकि बिहार को बंगाल में शामिल कर दिया गया इसलिए अली वर्दी खां जो है वो अब बंगाल से जुड़ जाता है, बंगाल की राजनीति में आ जाता है। और अली वर्दी खां जो है ये एक योग्य व्यक्ति था और ये चाहता था कि बंगाल में हम नवाब बन जाए। महत्वाकांक्षी व्यक्ति भी था, इसके पास योग्यताएं भी थी, लेकिन ये महत्वाकांक्षी भी था और इसके मन में एक ख्वाब था कि बंगाल का नवाब जो है मेरे जैसे व्यक्ति को होना चाहिए, ना कि इस प्रकार से किसी को। तो इसने एक षड्यंत्र रचा और इसने जो है आगे नवाबी हासिल करने के लिए प्रयास शुरू कर दिए। इधर क्या होता है, सुजाउद्दीन की मृत्यु हो जाती है और सुजाउद्दीन के बाद में जो है वहां का नवाब बनता है सरफराज।
सत्रह में बनता है और 40 तक ये रहता है 1740 तक। इधर अली वर्दी खां को मौका मिलता है और ये एक मौके की तलाश में था ही और सरफराज को ये हत्या कर देता है। अली वर्दी खां जो है सरफराज की हत्या कर देता है 1740 में, इसकी हत्या हो जाती है और अली वर्दी खां अपने आप को बंगाल का नवाब घोषित कर देता है। तो यहां तक हमने कहानी देखी कि मुर्शिद कुली खां ने जो है स्वतंत्र बंगाल की स्थापना की और वहां पर अली वर्दी खां जो है सरफराज की हत्या करके 1740 में अपने आप को नवाब घोषित कर देता है। अब चूंकि यह अवैध रूप से एक गलत तरीके से बंगाल का नवाब बन गया था, तो इसने क्या किया, इसने जो है मोहम्मद शाह रंगीला को दो करोड़ रुपए का नजराना भेजा। इसने क्या किया, इसने दो करोड़, दो करोड़ का नजराना भेजा इसने मोहम्मद शाह रंगीला को। कहा कि ये दो करोड़ रुपया मैं भेज रहा हूं राजस्व के रूप में और आप मुझे बंगाल का नवाब जो है वैध रूप से, लीगल रूप से घोषित कर दीजिए। और मोहम्मद शाह रंगीला ने कहा ठीक है, मैं आपको बंगाल का नवाब बनाता हूं। तो अब देखिए 1740 तक हम आ गए हैं। 1740 एक पड़ाव है। यहां तक हमने देखा कि बंगाल का नवाब बन गया है अलीवर्दी खां एक गलत तरीके से। इस तरीके से क्या स्पष्ट हो रहा है, भारत की राजनीति में क्या हो रहा है? मुगल सत्ता आज इतनी कमजोर हो गई है, इतनी कमजोर हो गई है कि न्याय व्यवस्था भी वहां की बिल्कुल ध्वस्त हो गई है कि एक केंद्रीय सत्ता में बैठा हुआ व्यक्ति जिसको सरासर पता है कि एक व्यक्ति ने बंगाल के नवाब की हत्या कर दी है, तो उस व्यक्ति को सलाखों के पीछे डालने के बजाय दो करोड़ रुपया लेकर के उसे बंगाल का नवाब बनाया जा रहा है। इससे क्या प्रकट होता है? इससे प्रकट होता है कि सेंटर में जो सत्ता है वो न केवल प्रशासनिक रूप से बल्कि न्यायिक रूप से और आर्थिक रूप से भी बहुत कमजोर हो चुकी है और उसका अब इन बंगाल जैसे प्रदेशों पर ना तो प्रशासनिक नियंत्रण रह गया है और ना ही कोई न्यायिक नियंत्रण रह गया है। ये स्पष्ट इस घटना से प्रतीत होता है कि अली वर्दी खान ने सरफराज की हत्या कर दी, फिर भी जो है दो करोड़ रुपया लेकर के बहादुर शाह, मोहम्मद शाह रंगीला ने उसको जो है बंगाल का नवाब घोषित कर दिया है। ये कहानी बंगाल की है। अब 1740 तक आते आते क्या हुआ है, कंपनी भी वहाँ पे अपने पैर मज़बूत कर चुकी है और फ्रांसीसी भी अपने पैर वहाँ पे बहुत मज़बूत कर चुके हैं। अब अगर कर्नाटक युद्ध आपको याद है तो 1740 वो समय है जब यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर के विवाद शुरू हो गया था और उसकी हवा भारत तक पहुँच रही थी। तो भारत में भी कर्नाटक युद्ध जो है तीन आगे अंग्रेज़ी कंपनी और फ्रांसीसी कंपनी के बीच में तीन कर्नाटक युद्ध जो है वो लड़े जा रहे हैं। तो अंग्रेज़ और फ्रांसीसी अपनी लड़ाइयों में बिज़ी हैं। अंग्रेज़ और फ्रांसीसी जो है वो कर्नाटक युद्ध में बिज़ी हैं। तो अब हम देखते हैं कि 1740 के बाद में क्या होता है। 1740 तक जो है ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर के यूरोप में जो है फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में एक तनाव स्थिति उत्पन्न हो गई है और युद्ध शुरू हो गया है। तो 1740 के बाद में तीन कर्नाटक युद्ध होते हैं। पीछे की क्लासों में कर्नाटक युद्ध पे हम चर्चा कर रहे हैं, जिसमें अंग्रेज़ प्लस फ्रांसीसी दोनों कंपनियाँ भारत की भूमि पे लड़ रही हैं, आपस में लड़ाई कर रही हैं कंपनियाँ अपना अपना राजनीतिक वर्चस्व कायम करने के लिए भारत में कंपनियाँ आपस में भिड़ी हुई हैं, लड़ रही हैं। 1746 1748 तक प्रथम कर्नाटक युद्ध, जिसमें सेंट थोमे का युद्ध हुआ, उसमें जो है फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी लड़ रहे हैं। उसके बाद सत्रह से लेकर के सत्रह तक वो फिर जो है कर्नाटक और हैदराबाद के उत्तराधिकार को लेकर के लड़ रहे हैं, जिसको जो है अंबूर का युद्ध या द्वितीय कर्नाटक का युद्ध कहा जाता है। और उसके बाद हम देखते हैं सत्रह से लेकर के सत्रह तक पुनः जो है सप्तवर्षीय युद्ध के रूप में वो लड़ रहे हैं। तो कंपनियाँ आपस में लड़ रही हैं और बंगाल में क्या हो रहा है? बंगाल में अली वर्दी खां नवाब बना बैठा हुआ है, अली वर्दी खां। ये वहाँ का नवाब बन गया है। कंपनियाँ अपने आप में बिज़ी हैं, वो लड़ाई कर रही, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी आपस में लड़ रहे हैं। नवाब के साथ क्या हो रहा है? जब मुगल सत्ता से उसका संपर्क कट गया, दो करोड़ रुपया इसने एक बार भेजा, उसके बाद इसने सेंटर में कोई भी पैसा नहीं भेजा। तो मुगल से, अब देखिए मुगल सत्ता कमज़ोर है, इनसे वो टैक्स ले भी नहीं पा रही है। अगर ये नहीं दे रहे हैं अपनी मर्ज़ी से तो वो ले भी नहीं पा रहे हैं। बल्कि अगर शक्तिशाली सत्ता होती तो टैक्स इनको देना ही पड़ता, अन्यथा सेनाएँ आ जाती और इनको भगा दिया जाता वहाँ से। तो यहाँ पे अली वर्दी खां ने केंद्र से अपना संपर्क कट कर लिया है। इसका परिणाम क्या हुआ? मराठे, इसका परिणाम यह हुआ कि जो मराठे उस समय उठ खड़े हुए हैं, मराठों का जो है उसमें उत्कर्ष हुआ है और वो अपनी शक्ति को बढ़ा रहे हैं, अपने क्षेत्र का विस्तार करने में लगे हुए हैं। तो मराठे जो है बंगाल पे हमला कर देते हैं। अलीवर्दी खां उसमें हार जाता है। हम मराठों की लड़ाइयों को आगे अलग से पढ़ना चाहेंगे तो वहां पे हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे हम इतना जान लेते हैं कि बंगाल पे जो है मराठे अपना हमला कर देते हैं और अलीवर्दी खां हार जाता है। अलीवर्दी खां की पराजय हो जाती है और इनसे चौथ कर वसूला जाता है। मराठे जहां जीतते थे चौथ कर लगाते थे, यानी आपका जो राजस्व है उसका एक बटे चार चौथे हिस्सा कौन लेता था? मराठे। तो इनके ऊपर चौथ कर जो है थोप दिया जाता है। तो ये भले ही किसी गलत रास्ते से बंगाल के नवाब तो बन गए 1740 में, लेकिन उसके बाद लगातार ये मराठों से परेशान थे क्योंकि उनके ऊपर चौथ कर लग गया था, ये हार गए थे। वो संधि के तहत इनको चौथ कर देना पड़ रहा था एक लाख बीस हजार। इन्होंने क्षतिपूर्ति भी मराठों को प्रदान की। अब जो है एक तरफ तो ये मराठों को चौथ दे रहे हैं, यानी उनसे परेशान है, दूसरी तरफ अब अंग्रेज भी यहाँ पे कुछ न कुछ परेशानी इनके लिए खड़ी कर रहे थे। वो क्या थी? हमने बताया था कि 1717 में फारुखसियर के द्वारा, फारुखसियर बादशाह के द्वारा इनको एक अधिकार मिला था, दस्तक मिला था, एक अधिकार पत्र मिला था इनको। क्या था वो अभी बताया था हमने कि आप जो है बंगाल में तीन हजार रुपए में मुफ्त व्यापार कर सकेंगे। तो अब कंपनी यहाँ पे क्या खेल खेल रही है? कंपनी, ब्रिटिश कंपनी ये क्या कर रही है कि उस दस्तक के सहारे जब भी चुंगी पे सामान पहुँचता था तो वो दस्तक दिखा के ये बिना टैक्स दिए सामान अपना आर पार ले जाते थे। तो अब ये क्या कर रहे थे, ये अपना व्यापार कंपनी के नाम से भी कर रहे थे और जो अंग्रेज कर्मचारी थे वो अपना व्यक्तिगत व्यापार भी फ्री में कर रहे थे और साथ-साथ बंगाल के जो लोकल व्यापारी थे, वहां के क्षेत्रीय व्यापारी थे, उनका टैक्स भी बचवा रहे थे। कैसे? उनका सामान भी अपने नाम से चुंगी पार करवा देते थे और उनसे वो टैक्स 50% ले लेते थे, 50% उनका बच जाता था। उदाहरण के लिए अगर मैं बंगाल का लोकल व्यापारी था उस समय, मुझे तीस रुपए टैक्स, तीस परसेंट टैक्स मुगल सत्ता को देना है, तो अब वो तीस परसेंट टैक्स जाता, लेकिन मैंने अपना सामान अंग्रेजों को दे दिया और उन्होंने मेरा सामान आगे पहुंचवा दिया अपने नाम से, और मैंने उनको सिर्फ दस परसेंट, पांच परसेंट, पंद्रह परसेंट जैसा तय हो गया उतना अंग्रेजों को दे दिया और मेरा तीस परसेंट बच गया।
इस तरह क्या हुआ? इससे यह हुआ कि बंगाल के खजाने में पैसा कम आना शुरू हो गया। बंगाल के खजाने में अब पैसा नहीं पहुँच रहा था टैक्स का, राजस्व का, क्योंकि अंग्रेज़ उसमें अपने इस दस्तक का दुरुपयोग कर रहे थे। और फ्रांसीसी इसमें इस, उनके पास दस्तक था नहीं तो फ्रांसीसी पिछड़ रहे थे और फ्रांसीसी जो है लगातार अंग्रेज़ों से युद्ध भी कर रहे थे। लेकिन युद्ध का ज़्यादा खामियाजा फ्रांसीसी भुगत रहे थे, क्योंकि अंग्रेज़ जो है आर्थिक रूप से लाभ ज़्यादा कमाने में सक्षम थे इस दस्तक की वजह से। तो अली वर्दी खां चाहता था कि यो, ये दस्तक बंद हो जाए, लेकिन यह दस्तक चूँकि सेंट्रल सत्ता के द्वारा दी गई थी, बादशाह फर्रुखसियर के द्वारा दी गई थी तो अली वर्दी खां इस दस्तक को बंद भी नहीं कर सकता था। हाँ, इसने जो है केंद्र को यह सूचना ज़रूर भेजी कि आपके द्वारा जो है दिया गया दस्तक यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिसयूज किया जा रहा है, जिससे प्रदेश के राजस्व की हानि हो रही है। लेकिन उनका भी क्या जाता था, वो तो ये सोच रहे थे कि हमको तो कुछ मिलता ही नहीं है। भाई यहाँ बंगाल से भी तो आप मुगल सत्ता में कुछ नहीं राजस्व भेज रहे हो तो उन्होंने यही कह करके मना कर दिया कि जब हमें वहाँ से राजस्व मिलता ही नहीं है तो मैं इसमें क्यों हस्तक्षेप करूँ? दस्तक हमने जारी की है, वो आप नहीं हटा सकते, या वो कोई जवाब ही नहीं आया। तो अली वर्दी खां ने जो है इन समस्याओं से जूझते हुए 1756 में प्राण त्याग दिए। 1756 में इसकी मृत्यु हो गई। ये जो है इतने वर्ष तक रहता है वहाँ का नवाब बनके, लेकिन ये परेशान ही रहा। एक तरफ़ मराठों से, दूसरी तरफ़ अंग्रेज़ों से, फ्रांसीसियों से, कंपनियों से ये परेशान ही रहा और 1756 में ये मर जाता है। अब 1756 दूसरा पड़ाव है। यहाँ पर हम देखते हैं 1756 तक क्या स्थिति बन चुकी है कि दो कर्नाटक युद्ध अंग्रेज़ और फ्रांसीसी लड़ चुके हैं, प्रथम और द्वितीय, और उसमें धीरे धीरे करके अंग्रेज़ अपना बढ़त बना ले गए हैं, अपना वर्चस्व बढ़ा ले गए हैं, आर्थिक रूप से भी और राजनीतिक रूप से भी। 1756 तक आते आते अलीवर्दी खां की मृत्यु हो जाती है और आगे उत्तराधिकार को लेकर के एक मामला फंस जाता है, क्योंकि इसके कोई पुत्र नहीं है, इसके तीन पुत्रियाँ हैं। एक और तीनों पुत्रियों की शादी हो चुकी थी। एक पुत्री का विवाह जो है पूर्णिया में हुआ था, एक थी पटना में बिहार, और एक थी ढाका में। तीनों जगह इसकी पुत्रियाँ जो है वो ब्याही हुई थी और इसके कोई पुत्र नहीं था। तो ज़ाहिर सी बात है अब कोई पुत्री को ही यहाँ का शासन मिलने वाला था या पुत्री के पुत्र को, यानी इनके नाती को। तो जो पटना वाली इसकी लड़की है ये, तो उसका पुत्र था सिराजुद्दौला।
ये जो है अपने नाना का बहुत प्रिय था, यानी सिराजुद्दौला से जो है अलीवर्दी खां का ज़्यादा प्रेम था और सिराजुद्दौला को ही नवाब यहाँ का घोषित किया गया, सिराजुद्दौला का। तो अब जो ढाका की इसकी मौसी है, उनका नाम है घसीटी बेगम। ढाका में जो सिराजुद्दौला की मौसी है, घसीटी बेगम। घसीटी बेगम ये है और पूर्णिया में इसकी मौसी है, उनका लड़का है, यानी इसका मौसेरा भाई है शौकत जंग। शौकत जंग, इनके कोई लड़का नहीं है, ये शौकत जंग जो है प्रतिद्वंदी है और घसीटी बेगम। अब चूँकि ये भी तो इसकी मौसी है, यानी तीनों बहनें बहनें थी तो पूरा हक सिराजुद्दौला को मिल गया। तो ये लोग चाह रहे थे कि हमको भी इसमें मिलना चाहिए या फिर हम भी तो उत्तराधिकारी हो सकते हैं। तो शौकत जंग ने जो है अपना एक पक्ष रखा कि हमको यहाँ का नवाब होना चाहिए था, हम जो है बन सकते हैं। इधर घसीटी बेगम भी इसमें हस्तक्षेप कर रही हैं, लेकिन सत्ता मिल जाती है सिराजुद्दौला को। सिराजुद्दौला को वहाँ का बंगाल का नवाब सोलह सत्रह सौ छप्पन में बना दिया जाता है। तो नवाब बनते ही इसकी दोनों जो मौसेरे पक्ष हैं, यानी शौकत जंग और घसीटी बेगम, ये इसके विरोधी हो जाते हैं, क्योंकि इनको अपना हक नहीं मिला तो ये सिराजुद्दौला के विरोधी हो जाते हैं। दो विरोधी इसके नवाब बनते ही बन जाते हैं। अब इधर क्या होता है, सत्रह सौ छप्पन में तृतीय कर्नाटक युद्ध शुरू हो गया था। तीसरा कर्नाटक युद्ध यानी जो है यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध जो है अंग्रेजी और फ्रांसीसी लोगों के बीच स्टार्ट हुआ और उसका जो है असर भारत में भी दिखाई पड़ा और 1756 में जो है तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है अंग्रेजी कंपनी और फ्रांसीसी कंपनी के बीच में प्रारंभ हो गया था। अब इसमें क्या होता है कि अंग्रेज चूँकि युद्ध होने वाला है, यहाँ पे उनका एक किला है फोर्ट विलियम। वो क्या करते हैं, फोर्ट विलियम की किलेबंदी शुरू कर रहे हैं, उसको मजबूत कर रहे हैं और वहाँ पे फोर्ट विलियम पे वो तोपें लगाना शुरू कर देते हैं। सत्रह सौ छप्पन में चूँकि तृतीय कर्नाटक युद्ध आपने पढ़ा था अंग्रेज और फ्रांसीसी का होने वाला था, तो उसके लिए वो तैयारी कर रहे थे अंग्रेज और यहाँ पे जो है फोर्ट विलियम को वो मजबूत कर रहे थे। फोर्ट विलियम फोर्ट विलियम पे ये तोपें लगा रहे थे।
वहाँ को वो दीवालों को मज़बूत कर रहे थे और उस पर तोपें चढ़ा रहे थे ताकि हम फ्रांसीसियों से लड़ सकें। लेकिन सिराजुद्दौला जो वहाँ का नवाब बना है, उसे ये बात पसंद नहीं आती है कि हमारे एक शासन में, प्रशासनिक क्षेत्र में हम नवाब हैं और यहाँ पे कोई दूसरा व्यक्ति अपने किले के ऊपर तोपें लगा रहा है तो यह एक नाजायज स्थिति है, गलत स्थिति है। तो ये अपनी पहले संदेश भेजता है दोनों कंपनियों को कि आप लोग जो है आपसी मनमुटाव, जो भी लड़ाई है उसको आपस में निपटिए, लेकिन ये तोपें वगैरह लगाना जो है हमारे प्रशासनिक क्षेत्र में सही नहीं होगा। तो फ्रांसीसी तो मान जाते हैं, फ्रांसीसी मान लेते हैं, वो अपना किलेबंदी कम कर देते हैं, लेकिन अंग्रेज़ जो है फोर्ट विलियम के ऊपर जो है तोपें चढ़ाते ही रहते हैं, वो आज्ञा की अवहेलना करते हैं। तो सिराजुद्दौला अंग्रेज़ों के ऊपर हमला बोल देता है। सिराजुद्दौला जो है सत्रह में हमला बोल देता है 5 जून सत्रह पहली लड़ाई होती है अंग्रेज़ और सिराजुद्दौला के बीच में, और उसमें क्या होता है, अंग्रेज़ हार जाते हैं, अंग्रेज़ हार जाते हैं, अंग्रेज़ पराजित। तो अंग्रेज़ जब इसमें पराजित हो गए तो वो भाग गए, सभी अंग्रेज़ भाग गए। और सिराजुद्दौला ने क्या किया, इनके फोर्ट विलियम पे, कलकत्ता पे, सब जगह इनकी कोठियों पे कब्जा कर लिया, सब जगह इनका कब्जा कर लेते हैं और इनको सबको भगा देते हैं मार के। अब क्या होता है कि सिराजुद्दौला कलकत्ता जो इन्होंने शहर बसाया था उसका नाम बदल के कर देता है अलीनगर। जो कलकत्ता है उसको वो कर देता है अलीनगर, और इनका फोर्ट विलियम पे भी कब्जा कर लेता है। ये सब अंग्रेज़ वहाँ से भाग जाते हैं। अब क्या होता है, वहाँ पे सिराजुद्दौला चूँकि वो तो मुर्शिदाबाद में रहेगा क्योंकि वहाँ राजधानी है, तो कलकत्ता का जो है प्रभारी बना देता है मणिक चंद्र को, यानी अलीनगर का प्रभारी बना देता है मणिक चंद। मणिक चंद्र को वहाँ का प्रभारी बना देता है कि आप यहाँ पे कार्यभार देखें अलीनगर की, कलकत्ता जिसको कहेंगे, और मैं मुर्शिदाबाद जा रहा हूँ। सिराजुद्दौला चला जाता है मुर्शिदाबाद अपनी सेनाएँ वगैरह लेकर के। अब वर्तमान स्थिति यह हो गई कि कलकत्ता का जो प्रभारी बन गया है वो मणिकचंद बन गया है, कलकत्ता अंग्रेज़ों के हाथ से चला गया है। अब यह सूचना पहुँचती है मद्रास। अब मद्रास में हम स्थिति आपको याद दिलाएँ, आपने द्वितीय कर्नाटक युद्ध में पढ़ा था कि वहाँ पे अंग्रेज़ों को एक नया योग्य सेनानायक मिला था, क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव। तो क्लाइव जो पहले क्लर्क था वो सेनानायक बन चुका है और दूसरा कर्नाटक युद्ध जीतने में क्लाइव की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। वो वहाँ मद्रास में है। मद्रास में कौन सा किला है अंग्रेज़ों का, आप कमेंट करके बताएँ कि मद्रास में अंग्रेज़ों का कौन सा किला था, उसका क्या नाम था। तो वहाँ पे क्लाइव है अपनी सेना के साथ में।
तो क्लाइव तक ये सूचना भेजी जाती है कि सिराजुद्दौला से ऐसी सी बात हो गई है और हम सब लोग भगा दिए गए हैं। ये लोग जा करके एक फुल्टा नामक द्वीप है, वहीं पे शरण लेते हैं, वहीं पे हर बार भाग के जाते हैं ये। तो क्लाइव वहाँ से अपनी सेना लेकर के आ जाता है और उसके साथ एक नौसेना भी आती है एडमिरल वाटसन के नेतृत्व में। तो वहाँ मद्रास से, मद्रास यहाँ पे है, अब मद्रास से जो है बंगाल आ जाती है सेना, क्लाइव लेकर के आ जाता है। क्लाइव और वाटसन, वाटसन जो है एडमिरल है नौसेना का और क्लाइव, ये दोनों अपनी संयुक्त सेना लेकर के बंगाल आ जाते हैं, मद्रास से बंगाल। और जब ये बंगाल पहुँचते हैं, चूँकि ये अब शक्तिशाली सेना लेकर के बंगाल में आ गए और इन्होंने जो है यहाँ पे जो कलकत्ता में कब्जा इनका चला गया था उसको वापस प्राप्त कर लेते हैं। वहाँ पे एक युद्ध होता है और उस कब्जे को ये वापस प्राप्त कर लेते हैं, तो इनको मिल जाता है कलकत्ता वापस। परिणाम क्या होता है, कलकत्ता वापस इनको मिल जाता है। और ये फोर्ट विलियम पे फिर अपना कब्जा कर लेते हैं। कलकत्ता में ही तो फोर्ट विलियम है, फोर्ट विलियम पे ये पुनः अपना कब्जा कर लेते हैं और युद्ध की घोषणा कर देते हैं सीधे सिराजुद्दौला के खिलाफ कि सिराजुद्दौला हम आपके ऊपर आक्रमण करेंगे, युद्ध करेंगे। अब इस सिचुएशन में सिराजुद्दौला थोड़ा बुद्धिमानी से काम लेता है, क्योंकि सेंटर से भी उसको कोई मदद नहीं मिल रही थी, इधर मराठों का भी जो है भय है, इन सब चीजों से वो चाहता है कि मैं अभी भी नवाब बना हूँ और बहुत सारा कोई विवाद नहीं होना चाहिए, बहुत विवाद वो नहीं चाहता है, इसीलिए वो युद्ध नहीं करता है और अंग्रेजों से एक संधि करता है जिसको कहा जाता है अलीनगर की संधि। अलीनगर की संधि। देखिए आप सब पॉइंट बाय पॉइंट आप नोट जरूर बना लीजिएगा, इसीलिए मैं धीरे धीरे और हर चीज लिख करके आपको बता रहा हूं, नोट्स बना लीजिएगा जिससे आप रिवीजन करने में आसानी रहेगी। तो सिराजुद्दौला और अंग्रेजी कंपनी के बीच में एक संधि होती है जिसको कहा जाता है अलीनगर की संधि। अलीनगर की संधि इसलिए कहा जाता है क्योंकि कलकत्ता का जो नया नाम सिराजुद्दौला ने रखा था वो रखा था अलीनगर, लेकिन कलकत्ता का पुनः नाम अंग्रेजों ने कलकत्ता रख दिया, अलीनगर नाम सिर्फ उसी समय के लिए रहा था। तो अलीनगर की संधि में क्या कहा गया? अलीनगर की संधि में दो तीन बातें खास खास थी। एक तो कलकत्ता इनको वापस मिल गया, फोर्ट विलियम इनको वापस कर दिया गया और कुछ हर्जाना इनको मिला युद्ध की क्षतिपूर्ति के रूप में। और जो बंगाल का क्षेत्र है वहाँ पे जो है व्यापार करने के लिए इनको फिर से दस्तक, जो दस्तक थी उसको अनुमति दे दी गई कि ठीक है आप दस्तक का उपयोग बंगाल में कर सकते हैं और करते रहिए।
और अंग्रेजों ने कहा कि अब हम जो है आपके आंतरिक मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। ये पॉइंट वो हर एक संधि में रखते ही थे कि हम आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, जबकि वो ऐसा कभी किए नहीं, हमेशा हस्तक्षेप करते ही करते थे। लेकिन ये पॉइंट जरूर डालते थे संधि में एक कि मैं आपके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करूंगा। तो इस प्रकार से अलीनगर की संधि हो जाती है और मामला शांति में हो जाता है। लेकिन क्लाइव एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति था, ये चाहता है कि इसी समय कुछ निर्णायक हो जाना चाहिए और इस तरह से ये शांति उसको ठीक नहीं लग रही। वो चाहता है कि अब बंगाल पे कुछ न कुछ अंग्रेजों का आधिपत्य ज्यादा होना चाहिए, प्रभाव ज्यादा होना चाहिए। इसके लिए वो क्या करता है, अब बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला पे वो इल्जाम लगाना शुरू करता है, कुछ न कुछ बहाने लगाना शुरू करता है ताकि जो है युद्ध हो सके। और इसी बीच एक घटना होती है, इसी बीच एक घटना, एक जो है एक व्यक्ति है अंग्रेजों की तरफ का, हैलवाल। हैलवाल ने एक बात, चाहे कह लीजिए इसकी मनगढ़ंत थी या इसमें कोई सच्चाई भी रही होगी, हालांकि इसके सच्चाई के कोई साक्ष्य जो है इतिहासकारों के द्वारा नहीं प्राप्त होते हैं, फिर भी ये एक घटना थी जो आगे युद्ध का कारण भी बनी। तो हेलवाल नामक एक व्यक्ति है अंग्रेजों में, तो वो कहता है कि जब ये घटना हुई 15 जून को, सॉरी ये मैंने 5 जून बता दिया था, इसको आप 15 जून कर लीजिए। 15 जून को ये अंग्रेज पराजित हुए थे सिराजुद्दौला के द्वारा। हालांकि डेट्स नहीं पूछी जाती है, फिर भी आप फैक्ट क्लियर रखें। 15 जून को यह घटना हुई थी। तो हैलवाल कहता है कि जो है सिराजुद्दौला ने हम तमाम अंग्रेजों को, उस कहता है कि एक 146 अंग्रेजों को एक कमरे में बंद कर दिया गया जो 10 बाई 18, 14 बाई 18 का कमरा था, लगभग 14 बाई 18 का एक रूम था जिसमें 146 अंग्रेजों को बंद कर दिया गया तीन दिन। ये हैलवाल ने कहा। हैलवाल ने सब जगह ये कहना शुरू किया, प्रचार करना शुरू किया कि सिराजुद्दौला ने जब यहाँ पे 15 जून को पराजित किया था तो उस समय जो है 146 अंग्रेजों को पकड़ करके तीन दिन के लिए एक छोटे कमरे में, जिसका उसने जिक्र किया कि वो चौदह गुणे अठारह का लगभग कमरा था, जिसमें 146 लोगों को बंद कर दिया गया तीन दिन, और उसमें तमाम लोग जो है दम घुटने की वजह से मर गए। तीन दिन बाद जब कमरा खोला गया तो सिर्फ 23 लोग जो है जिंदा बचे थे, जिसमें मैं भी एक था, यानी हैलवाल भी था। हैलवाल इस घटना को बहुत बढ़ा चढ़ा करके जगह जगह पे कहना शुरू करता है और इसके पीछे ये उद्देश्य रहा होगा कि किसी तरीके से सिराजुद्दौला के करेक्टर के विषय में एक नेगेटिव छवि जो है राज्य में बनाई जाए, जिससे कि हमें मौका मिले लड़ाई करने का, ऐसा माना जाता है। और कुछ इतिहासकार मानते हैं कि हो सकता है कि सिराजुद्दौला ने युद्ध के दौरान कुछ ज्यादती अंग्रेजों के साथ की होगी, जैसा कि युद्ध में होता है, उसी को जो है हेलवाल बढ़ा चढ़ा करके बता रहा होगा। लेकिन इस हेल, इस घटना के कोई साक्ष्य नहीं मिलते हैं और ये घटना कही जाती है ब्लैक होल की घटना। ये जो हेलवाल के द्वारा प्रचारित की जा रही घटना है, इसको कहा जाता है ब्लैक होल की घटना, ब्लैक होल घटना। और डेट जो इसके लिए है वो है 20 जून सत्रह सौ छप्पन। वही 15 जून 1756 को लड़ाई हुई और 20 जून 1756 को ब्लैक होल की घटना हुई। तो अब एक ये पॉइंट अंग्रेजों के पास है ब्लैक होल की घटना वाला, इसको लेकर के वो बराबर सिराजुद्दौला के ऊपर जो है दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपने ऐसा कृत्य किया। दूसरा जो है क्लाइव ये सब कहना शुरू करते हैं कि जो बंगाल के शासक हैं, जो सिराजुद्दौला हैं, वो फ्रांसीसियों का ज्यादा पक्ष ले रहे हैं, डचों का ज्यादा पक्ष ले रहे हैं और इस वजह से हम जो है अंग्रेजी कंपनी का नुकसान हो रहा है और ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी वो अलग-अलग बहानों से किसी प्रकार से अब लड़ाई करने का रास्ता ढूंढ रहे थे, क्योंकि उनको पता हो गया था कि अब जब तक हम एक युद्ध नहीं लड़ेंगे तब तक हम अपना राजनीतिक वर्चस्व नहीं कायम कर सकते। और इस समय ये कंपनियां बिल्कुल लड़ाई के मूड में भी थी, क्योंकि फ्रांसीसियों से अंग्रेजों की लड़ाई दो बार हो ही चुकी थी और तीसरी भी हो रही थी। तो अंग्रेज ये भी सोच रहे थे कि इसी लगे अब नवाब से भी हमारा हिसाब किताब हो ही जाना चाहिए, हम पूरी व्यवस्था से पूरी तैयारी से तो है ही। तो अब ये मौका ढूंढ रहे थे, तो फ्रांसीसियों से लड़ाई इनकी चल ही रही थी और इधर धीरे धीरे सिराजुद्दौला से भी विवाद बढ़ता जा रहा था। और इसकी परिणति क्या होती है कि एक युद्ध होता है सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच में, जिसे प्लासी का युद्ध कहा जाता है। तो चलिए हम देखते हैं प्लासी का युद्ध कैसे हुआ और क्या परिणाम उसका निकला। तो प्लासी का युद्ध जो है वो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ, लगभग एक वर्ष ब्लैक होल की घटना के लगभग एक साल के बाद ये युद्ध की स्थिति बनती है, जिसे कहा जाता है प्लासी का युद्ध। ये प्लासी नामक एक गांव था, वहीं पर हुआ, इसीलिए इसे प्लासी युद्ध कहा जाता है। प्लासी युद्ध, और डेट है इसकी 23 जून सत्रह सौ सत्तावन। देखिए, कुछ महत्वपूर्ण डेटे इसलिए मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि अक्सर किसी किसी एग्जाम में जो है घटनाओं को अरेंज करने के लिए दे दिया जाता है और घटनाएं बहुत निकट निकट की होती हैं, तो उसमें कभी-कभी डेट की भी जरूरत पड़ जाती है। तो ब्लैक होल थी, पहले युद्ध हुआ 15 जून 1756 को, उसके बाद ब्लैक होल की घटना हुई 20 जून 1756 को और 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को जो है लड़ाई होती है, प्लासी का युद्ध कहा जाता है जिसे। अब प्लासी का युद्ध जो है वो एक कोई बहुत बड़ा सैनिक संघर्ष नहीं था, कोई आमने सामने का बहुत बड़ा युद्ध नहीं था, ये अंग्रेजों के षड्यंत्रकारी नीति का ही परिणाम था, जिसमें अंग्रेजों ने एक प्रकार से कह लीजिए धोखे से छल कपट करके जो है सिराजुद्दौला की हत्या करवा दी थी। तो किस प्रकार से होता है ये, इसमें जो मुख्य कर्ता धर्ता है, दो गुट में बना रहा हूं, एक तरफ तो अंग्रेज है, एक तरफ अंग्रेज है और एक तरफ जो है सिराजुद्दौला की सेना के कुछ लोग, सिराजुद्दौला के प्रशासन के कुछ लोग जिनको अंग्रेजों ने अपनी तरफ मिला लिया है अपने षड्यंत्र में, उनमें एक नाम है जो प्रभारी है मनिक चंद्र, जिसको कलकत्ता का प्रभारी बनाया था सिराजुद्दौला ने, तो वो मनिक चंद है। मनिक चंद्र क्या था, वो प्रभारी था। दूसरी चीज, एक सेठ है, एक बैंकर है जगत सेठ। जगत सेठ ये कलकत्ता में एक बैंकर है। और अमीचंद, अमीर चंद या अमीचंद आपको नाम मिलेगा, ये व्यापारी है। ये नाम आप सब नोट कर लीजिएगा कौन क्या है और ये नाम पूछे जाते हैं। घसीटी बेगम, घसीटी बेगम इसकी मौसी है, ये भी जो है अंग्रेजों की तरफ मिल जाती हैं। और अब इतने लोग तो हैं जिनका कोई बहुत ज्यादा सीधा रोल नहीं है, लेकिन अब कुछ लोगों को अंग्रेजों ने ऐसा मिला लिया जो सीधे सीधे हार और जीत के लिए निर्णायक हो सकते थे। वो थे सेना के कर्मचारी, यानी सेनापति। सेनापति जो है सिराजुद्दौला का जो प्रमुख सेनापति है वो है मीर जाफर, राय दुर्लभ, ये प्रमुख सेनापति है। और ये भी एक सेना का ही कर्मचारी है, प्रमुख सेना, जैसे कुलीन जो लोग होते थे जो सेनाएं वगैरह लेकर के आते थे, तो ये भी सेना की टुकड़ी का ही एक संचालक है राय दुर्लभ। तो इस प्रकार से बहुत सारे लोग जो सिराजुद्दौला के दरबार के थे उनको अंग्रेजों ने अपने पक्ष में मिला लिया है।
खास करके मनिक चंद प्रभारी, जगत सेठ जो बैंकर है, अमीर चंद एक व्यापारी है, घसीटी बेगम उसकी मौसी है और मीर जाफ़र एक सेनापति, राय दुर्लभ जो है उसकी सेना का एक प्रमुख कर्मचारी है। तो ये सब लोग अंग्रेज़ों से मिल जाते हैं। क्लाइव इन सबको जो है कुछ न कुछ फ़ायदा दिखाता है, इन सबको अपना अपना लाभ दिखाई पड़ता है और मीर जाफ़र को प्रमुख रूप से जो है लाभ दिखाया गया कि अगले नवाब आप होंगे। मीर जाफ़र को सीधा सा एक लाभ जो है दिखाया जाता है कि आपको नवाब बना दिया जाएगा, बशर्ते आप हमारा साथ दीजिए। तो ये सब अंग्रेज़ों के साथ मिल जाते हैं। तो इसी में प्लस अंग्रेज़ कर लीजिए आप। ऐसा नहीं है सब लोग जो है बेईमान ही थे, धोखेबाज थे, कुछ लोग जो है सिराजुद्दौला के पक्ष में भी थे। सिराजुद्दौला के पक्ष में भी कुछ लोग थे, जैसे मीर मदान का नाम आपको याद रखना है, मीर मदान और मोहनलाल। मोहनलाल, ये लोग जो है बहुत ईमानदारी से सिराजुद्दौला के पक्ष में थे, लेकिन ये युद्ध के दौरान सब मारे जाएँगे क्योंकि ये जो है जब मुख्य सेनापति ही धोखेबाज है तो ये दोनों लोग जो है युद्ध के दौरान मार दिए जाते हैं और बाद में सिराजुद्दौला को भी धोखे से मार दिया जाता है। तो इस प्रकार से मीर मदान का नाम, मोहनलाल का नाम भी पूछा जाता है। क्वेश्चन में अलग अलग पूछे जाते हैं कि कौन सिराजुद्दौला के पक्ष में थे, कौन अंग्रेज़ों के पक्ष में चले गए थे। तो आपको दो नाम ज़रूर याद रखने हैं, मीर मदान और मोहनलाल, जो सिराजुद्दौला के पक्ष में थे। सिराजुद्दौला अब धोखे में आ जाता है क्योंकि अब जो है उसके प्रमुख जो सेनापति हैं, जब सेना का मुख्य कर्मचारी ही आपको धोखा दे जाएगा तो निश्चित तौर से आपके साथ धोखा होने वाला है। तो प्लासी का जो एक गाँव था, वहाँ पर जो है सेनाएँ आमने सामने होती हैं, सिराजुद्दौला को वहाँ पे धोखे से मार दिया जाता है क्योंकि अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए ये दुर्लभ राय दुर्लभ, मीर जाफ़र, इन सब की सेनाएँ जो है आगे बढ़ती ही नहीं है और ये सब अंग्रेज़ों का ही साथ देते हैं और फिर जो है सिराजुद्दौला को धोखे से हत्या कर दी जाती है और प्लासी युद्ध जो है वो अंग्रेज़ जीत जाते हैं। तो एक प्रकार से यह कोई बहुत बड़ा युद्ध नहीं था, लेकिन इसका महत्व बहुत बड़ा है क्योंकि सिराजुद्दौला की जो हत्या इन्होंने धोखे से कर दी, उसके बाद मीर जाफ़र को वहाँ का नवाब बना दिया बंगाल का। तो प्लासी का युद्ध का क्या परिणाम निकला? पहली चीज, बंगाल में जो अगला नवाब बना मीर जाफ़र, वो अंग्रेज़ों की कठपुतली है, वो अंग्रेज़ों को लाभ पहुँचाने वाला व्यक्ति है। इतिहासकारों ने और बाद में जो है बंगाल की जनता ने इसको कहा है क्लाइव का गीदड़।
कि जो ये मीर जाफ़र है वो क्लाइव का गीदड़ है, क्योंकि ये क्लाइव का ही सब कुछ कहना मानता है। आगे इसको हम देखें भी किस प्रकार से ये फेल हो गया। तो ये हर प्रकार से अंग्रेजों को ही लाभ पहुंचाता है और इस युद्ध के बाद ये बंगाल का नवाब बन गया और बंगाल के समस्त कार्यों में, आर्थिक प्रशासनिक सभी कार्यों में अंग्रेजों का पूरा हस्तक्षेप हो गया। ये सिर्फ नाम का नवाब वहां का बन जाता है। तो प्लासी युद्ध के बाद में अंग्रेज पूरी तरीके से राजनीतिक रूप से हावी हो गए बंगाल के प्रशासन पे और वहां पे एक रेजिडेंट इन्होंने नियुक्त किया। तो प्लासी के युद्ध के बाद में एक रेजिडेंट जो है वो मुगल इसमें बंगाल के दरबार में रखा गया। उनका नाम था ल्यूक स्क्राफ्टन। ल्यूक स्क्राफ्टन जो है एक रेजिडेंट के रूप में बंगाल में दरबार में नियुक्त किया गया। तो जहां भी अंग्रेज, अब आगे देखेंगे जहां जहां अंग्रेज अपने आप को राजनीतिक रूप से जीत हासिल करते थे वहां के दरबारों में अपना एक कर्मचारी जिसको रेजिडेंट कहा जाता था, रेजिडेंट के रूप में नियुक्त करते थे। तो प्लासी के युद्ध के बाद में मीर जाफर के दरबार में एक रेजिडेंट नियुक्त किया गया ल्यूक स्क्राफ्टन को, और ये अंग्रेजों का प्रतिनिधि उनके दरबार में बन गया। और मीर जाफर से इन्होंने 24 परगना हासिल किया, 24 परगना क्षेत्र इसको उन्होंने पुरस्कार के रूप में हासिल किया और तीन लाख रुपए, तीन लाख रुपए जो है इन्होंने पुरस्कार के रूप में हासिल किए अपनी कंपनी के लिए कि इस युद्ध में बहुत खर्चा हुआ है तो उसके रूप में इन्होंने हासिल किए। और अब मीर जाफर को, मीर जाफर चाहता था कि राय दुर्लभ को मरवा दिया जाए, क्योंकि यह सोचता था कि जिस व्यक्ति ने सिराजुद्दौला को धोखा दिया है अब हो सकता है कभी वो मुझे भी धोखा दे। तो राय दुर्लभ या अन्य जो धोखेबाज व्यक्ति थे, अब मीर जाफर चाह रहा था, धोखेबाज तो वो भी था, लेकिन वो चाह रहा था कि जो बेईमान होता है वो भी ईमानदार लोग ही चाहता है ना अपने साथियों में, तो वो चाहता था कि जो अन्य धोखेबाज हैं इनको हटा दिया जाए, मरवा दिया जाए। लेकिन अंग्रेजों ने सब मामला सही कर दिया। उन्होंने कहा किसी को सजा वगैरह कुछ नहीं दी जाएगी, जैसे जो है वो सब चलता रहने दीजिए और हम सब संभाल लेंगे। तो इस प्रकार से अब बंगाल पे राजनीतिक रूप से कब्जा हो चुका था अंग्रेजों का सत्रह सौ सत्तावन में। और इसके बाद हम देखते हैं कि उन्होंने जो है फ्रांसीसियों को भी वांडीवास के युद्ध में हरा दिया और वेदरा के युद्ध में डचों को भी हरा दिया। इसी के तुरंत बाद देखते हैं प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। उसके बाद आपने देखा कि सत्रह सौ उनसठ में इन्होंने बेदरा के युद्ध में डचों को भगा दिया, डचों को हरा दिया। इन्होंने इल्जाम लगाना शुरू किया कि जो है डच बहुत हस्तक्षेप कर रहे हैं। अब इनके पास शक्ति आ गई थी ना, पूरा बंगाल इनके शासन में था, तो बंगाल से इनको आर्थिक रूप से, सैनिक रूप से, सभी प्रकार से इनको बल मिल रहा था। तो इन्होंने डचों को हरा दिया और तृतीय कर्नाटक युद्ध में फ्रांसीसियों को भी पराजित कर दिया। इस प्रकार से फ्रांसीसी और डच ये सभी मैदान से बाहर हो गए और सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी भारत में बसती है जो प्रबल है, शक्तिशाली है, राजनीतिक, आर्थिक सभी रूप से, वो थी ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटेन की थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और इस प्रकार से अब बंगाल का जो नवाब है मीर जाफर, वो अंग्रेजों की कठपुतली है। फिर आगे चल करके बक्सर के युद्ध में बंगाल पे पूर्ण आधिपत्य अंग्रेज अपना कर लेंगे। अभी जो इन्होंने किया है वो धोखे और छल कपट से किया है। अभी यहाँ पे अंग्रेजों की सैन्य शक्ति नहीं प्रदर्शित हुई है। अभी आप कह सकते हैं कि अंग्रेज धोखे से जीत गए हैं, लेकिन यदि सेनाएं टकरा जाए, मुगल सेना या किन्हीं अन्य राज्य की जो बड़ी-बड़ी सेनाएं हैं वो मुगल से अगर टक्कर ले लें अंग्रेज, तो अंग्रेज हार जाते, ऐसा माना गया। लेकिन अभी बक्सर का युद्ध जब होगा इसके बाद, उसमें यह साबित हो जाएगा कि अंग्रेज न केवल अपनी बुद्धि से ऊपर थे बल्कि वो सैन्य क्षमता में भी हावी हो गए। उन्होंने मुगल शासक, अवध के नवाब और बंगाल की सेना, इन सबको सम्मिलित रूप से जो है हरा दिया था। तो वहां पे उन्होंने सैन्य रूप से भी अपना वर्चस्व कायम कर लिया था कि हम शक्ति में भी आगे हैं। और उसके बाद उन्होंने जो है पीछे मुड़ के नहीं देखा, जो भी उनके सामने आया उससे वो सीधे युद्ध करते चले गए। तो इस प्लासी के युद्ध के विषय में आज की क्लास में हमने जाना। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे बक्सर का युद्ध और फिर हम पढ़ेंगे कि इन युद्धों से किस प्रकार से भारत में अंग्रेजी राजनीति शुरू हुई और उन्होंने द्वैध शासन जैसी प्रणालियां कैसे लागू की और बाद में किस प्रकार से यहाँ की पूरी राजस्व व्यवस्था को बदल दिया। तो मिलते हैं एक बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।